हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्रांसफार्मर से संबंधित महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आपके होने वाले किसी भी टेक्निकल exam के लिए महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए हम लोग यहाँ पर सॉल्व करते हैं, और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करें। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने है, और जो भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए यहाँ पर दिया कि ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर दिए गए भार रहित करंट पूर्ण भार करंट का लगभग कितना प्रतिशत होता है। इसका कहने का मतलब है कि जो नो लोड करंट होता है, नो लोड करंट होता है, ये नो लोड टेस्ट में होता है, ठीक है। No load current, no load current full load current का, फुल लोड करंट का, फुल लोड करंट का कितना प्रतिशत होता है, कितना प्रतिशत होता है। तो no load current full load current का दो से पाँच प्रतिशत होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, दो से पाँच प्रतिशत नो लोड करंट होता है फुल लोड के तुलना में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर किस प्रकार का डिवाइस है। ट्रांसफार्मर किस प्रकार का डिवाइस है, ट्रांसफार्मर किस प्रकार का डिवाइस यानी किस प्रकार का उपकरण है। तो ट्रांसफार्मर जो है आपका, यह एक transformer, transformer is a static device, static device, ठीक है। ट्रांसफार्मर जो आपका होता है वो स्थैतिक उपकरण होता है, स्थैतिक उपकरण होता है। तो आप यहाँ पर उस क्या हो जाएगा आपका अचल, ठीक है, अचल। स्थैतिक उपकरण इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि ट्रांसफार्मर के अंदर कोई रोटेशनल पार्ट नहीं होता है, ट्रांसफार्मर के अंदर कोई घूमने वाला पार्ट नहीं होता है। दूसरी बात यह है कि ट्रांसफार्मर को अब दूसरे शब्द में ये कह सकते हैं कि ट्रांसफार्मर के प्राइमरी, प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच, सेकेंड, सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच कोई सापेक्षिक गति नहीं होता है, no relative motion between primary and secondary winding. इसलिए हम कहा जाता है कि ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस होता है, और ट्रांसफार्मर की जो दक्षता होती है, इसी कारण ट्रांसफार्मर की जो दक्षता होती है, एफिशिएंसी होती है, वो कितने होती है, अंठानवे परसेंट होती है। कितना होता है, अंठानवे परसेंट होता है। और आइडियल ट्रांसफार्मर, आदर्श ट्रांसफार्मर का दक्षता कितना होता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए कि आदर्श ट्रांसफार्मर का दक्षता कितना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर एक स्थिर स्पेस है, उपकरण है। ट्रांसफार्मर एक स्थिर उपकरण है, ट्रांसफार्मर एक स्थिर उपकरण है। तो ट्रांसफार्मर कैसा स्थिर उपकरण है? वोल्टेज, विद्युत धारा, तापमान। तो यहाँ पर ट्रांसफार्मर जो है वो वोल्टेज के आधार पर दो टाइप का होता है, स्टेप अप और स्टेप डाउन। तो उसमें आपका वोल्टेज उसके साथ करंट भी परिवर्तित होता रहता है, ठीक है। तो स्थिर क्या होता है? इसका पावर, जितने केवीए का होगा ट्रांसफार्मर उसका पावर चेंज नहीं होता है। तो ट्रांसफार्मर एक स्थिर शक्ति उपकरण होता है, ठीक है। ट्रांसफार्मर का पावर चेंज नहीं होता है। आपका अलग अलग रेटिंग के ट्रांसफार्मर आएंगे, बट जो रेटिंग का होगा ट्रांसफार्मर वो सेम रहता है। इसी कारण ट्रांसफार्मर सॉरी इसी कारण एसी या ट्रांसफार्मर में पावर फिक्स होने के कारण आपका वोल्टेज बढ़ने के दौरान करंट का मान घटता है, क्योंकि पावर क्या होता है? स्थिर होता है, फिक्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवृत्ति में किसी भी परिवर्तन के बिना विद्युत ऊर्जा को किसी एक एसी सर्किट से दूसरे एसी सर्किट में बदलने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले स्टैटिक उपकरण को क्या कहते हैं? तो आवृत्ति को बिना चेंज किए, तो ट्रांसफार्मर एक ऐसा उपकरण है जो आवृत्ति को बिना चेंज किए, आवृत्ति को बिना चेंज किए आपका एक प्राइमरी से दूसरे सर्किट मतलब सेकेंडरी में क्या करता है, वोल्टेज को स्थानांतरित करता है चुंबकीय फ्लक्स के द्वारा। और दोनों वाइंडिंग जो कोर टाइप ट्रांसफार्मर में दोनों वाइंडिंगें जो होती हैं वो मैग्नेटिकली रूप से जुड़ी होती हैं। और यहाँ पर लिखा भी है स्टैटिक उपकरण, स्थैतिक उपकरण, जस्ट अभी मैंने बताया कि आपका क्या होता है, ट्रांसफार्मर होता है। तो यह विद्युत ऊर्जा को एक सी सर्किट से दूसरे सर्किट में बदलने के लिए किया जाता है, बट ये ट्रांसफार्मर आपके आवृत्ति को चेंज नहीं करता है, ठीक है। जनरेटर, जनरेटर आपका विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, सॉरी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इंडक्शन मोटर electrical एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में परिवर्तित करता है। और अल्टरनेटर भी आपका विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है और यह एसी जनरेट करता है। और अल्टरनेटर जो है इसको एक्साइटेशन में लाने के लिए इसके जो पोल होते हैं उसको डीसी सप्लाई दे करके पोल जनरेट कराना पड़ता है। तो इस क्वेश्चन के लिए आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी। नेक्स्ट, एक परिणामित्र यानी ट्रांसफार्मर में दो प्रेरणित कुंडलियां होती हैं। एक ट्रांसफार्मर में दो प्रेरणित कुंडलियां होती हैं। तो एक ट्रांसफार्मर में आपकी जो कुंडली होती है वो दोनों विद्युतीय रूप से अलग-अलग होती हैं, दोनों विद्युतीय रूप से अलग-अलग होती हैं और चुंबकीय रूप से संबंधित। तो यहाँ पर आपका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। विद्युतीय रूप से मैग्नेटिकली ये जुड़ी होती हैं। ये क्या है आपका? कोर टाइप ट्रांसफार्मर है, ठीक है। यह ट्रांसफार्मर कोर टाइप ट्रांसफार्मर है।
Core type transformer. तो इसमें आपका जो वाइंडिंग है वो आपका अलग होते हैं, विद्युतीय रूप से अलग, यानी दोनों वाइंडिंग आइसोलेटेड अलग अलग और मैग्नेटिकली जुड़े होते हैं। अगर यदि, और ये इसका सिद्धांत आपका होता है म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पे कार्य करता है। और अगर यह ऑटो ट्रांसफार्मर है तो ऑटो ट्रांसफार्मर की जो वाइंडिंग होती है वो इलेक्ट्रिकली रूप से जुड़ी होती है, ठीक है, विद्युतीय रूप से जुड़ी होती हैं, बट इसका जो सिद्धांत होता है वो आपका सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑटो ट्रांसफार्मर सेल्फ इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। एनी डाउट जो भी हो आप कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा share करें। जो भी आपको डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं, या आपको क्वेश्चन आ रहा है तो आप पहले ही कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, एक ट्रांसफार्मर में, एक ट्रांसफार्मर में विद्युत शक्ति को एक सर्किट से दूसरे रूप में किसे परिवर्तित किए बिना स्थानांतरित किया जाता है? किसे परिवर्तित किए बिना स्थानांतरित किया जाता है? एक ट्रांसफार्मर में विद्युत शक्ति को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में किसे परिवर्तित किए बिना, मतलब किसे चेंज नहीं किया जाता है और स्थानांतरित किया जाता है विद्युत शक्ति को, तो आपका ट्रांसफार्म सॉरी फ्रिक्वेंसी जो है वो ट्रांसफार्मर में चेंज नहीं होता है। जब कोई सापेक्षिक गति नहीं होगा तो फ्रिक्वेंसी क्या होगा, चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, स्थानांतरित करता है बिना चेंज किए। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर निम्नलिखित पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर निम्नलिखित पर कार्य करता है। तो ट्रांसफार्मर आपका किस पर कार्य करता है? तो ट्रांसफार्मर आपका एसी सप्लाई पर कार्य करता है, अल्टरनेटिंग करंट पर कार्य करता है, यानी केवल प्रत्यावर्ती धारा पर कार्य करेगा। ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो गया। प्रत्यावर्ती धारा डीसी सप्लाई पे नहीं कार्य करता, डीसी पे कार्य नहीं करता है। डीसी पे अगर ट्रांसफार्मर को जोड़ दिया जाए तो उसकी वाइंडिंगें क्या हो जा सकती हैं, जल सकती हैं, डैमेज हो सकता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि एलबी और एचबी दो वाइंडिंगों के बीच में अगर कोई पेपर है, इंसुलेशन उपयोग किया जाता है, तो उनके बीच कैपेसिटेंस का निर्माण होता है। ठीक है, इसको ध्यान से सुन लीजिए, कैपेसिटेंस का निर्माण होता है। अब कैपेसिटेंस का निर्माण होता है तो I know capacitance का निर्माण, कैपेसिटिव आप लोग जानते हैं, यहाँ पर Capacitive reactance, capacitive reactance XC is equal to होता है टू पाई एफ सी। अगर इसको, अगर इसको डीसी पर उपयोग किया जाए तो डीसी में एफ का मान क्या होता है, जीरो। तो अगर यहाँ पर जीरो आप रखेंगे तो टोटल इसका वन अपान जीरो यानी मान क्या आएगा, अनंत ओम। तो जिसका रिएक्टेंस अगर इनफाइनाइट होगा या अनंत होगा उसमें क्या होगा, धारा प्रवाहित होगा, कुछ नहीं होगा, ठीक है, like as a open circuit की तरह, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, अब उसके ए, में वाइंडिंग क्या हो सकती है, जल सकती है। तो इसमें कौन सा आपका करंट, करेक्ट आंसर आपका प्रत्यावर्ती धारा पर ही कार्य करेगा। नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए 200 वोल्ट, 200 वोल्ट 10 संबंधी एक टर्न अनुपात ट्रांसफार्मर को गलती से 200 वोल्ट डीसी सप्लाई से जोड़ दिया जाता है तो परिणाम स्वरूप क्या होगा। टर्न ओर्न का कोई मतलब नहीं है, कब किस स्थिति में, जब उसको 200 डीसी मतलब सॉरी डीसी सप्लाई से आप जोड़ते हैं तब, ठीक है। एसी से रहेगा तो टर्नों का ये ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का इसके प्रभाव पड़ेगा, वो घट सकता है बढ़ सकता है, वो अलग चीज़ है। लेकिन जब इसको डीसी से जड़ेंगे तो उसका प्राइमरी वाइंडिंग क्या हो जाएगा, वो क्षतिग्रस्त होगा यानी डैमेज हो जाएगा। तो इसके लिए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा उपकरण आवृत्ति और शक्ति में कोई परिवर्तन किए बिना विद्युत ऊर्जा को एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करता है? जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए और बताइए। यहाँ पर निम्न में से कौन सा उपकरण फ्रीक्वेंसी और पावर में कोई परिवर्तन किए बिना विद्युत ऊर्जा को एक परिपथ से दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करता है, दूसरे परिपथ में स्थानांतरित करता है, तो आपका क्या होगा, परिणामित, ठीक है, क्या होगा, परिणामित यानी ट्रांसफार्मर, ठीक है, ट्रांसफार्मर। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर एक ऐसा उपकरण है, ट्रांसफार्मर एक ऐसा उपकरण है जो आवृत्ति के परिवर्तन के बिना विद्युत शक्ति को एक वर्तमान वस्तु में दूसरे में स्थानांतरित करता है। आवृत्ति के परिवर्तन के बिना विद्युत शक्ति को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में स्थानांतरित करता है। तीसरा, आवृत्ति के परिवर्तन के बिना चुंबकीय ऊर्जा एक सर्किट से दूसरे सर्किट में स्थानांतरित करता है। आवृत्ति के परिवर्तन के बिना यांत्रिक शक्ति को दूसरे, एक दूसरे सर्किट से स्थानांतरित करता है। तो यहाँ पर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आवृत्ति के परिवर्तन के बिना विद्युत शक्ति को, पावर को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में स्थानांतरित करता है। तो यहाँ पर आपका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक ऐसा उपकरण है जिसके माध्यम से एक परिपथ की विद्युत शक्ति को दूसरे परिपथ की समान आवृत्ति की विद्युत शक्ति में बदला जा सकता है? विद्युत शक्ति में बदला जा सकता है, तो वो आपका कौन सा है? रेक्टिफायर, सॉरी Transformer, ठीक है, Transformer. रेक्टिफायर तो आपका एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, ठीक है, ये आपका इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट है। रेक्टिफायर दिष्टकारी तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर Transformer जो है बिना आवृत्ति को चेंज किए पावर को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में स्थानांतरित करता है। एम्पलीफायर की तुलना में Transformer, एम्पलीफायर क्या होता है? एम्पलीफायर है जो इनपुट सिग्नल के एम्पलीट्यूड को बढ़ा देता है। एम्पलीफायर इन, इनपुट सिग्नल के एम्पलीट्यूड को क्या करता है? वो बढ़ाता है। तो यहाँ पर तुलना में Transformer क्या है? तो Transformer आउटपुट वोल्टेज नहीं बढ़ा सकता, आउटपुट धारा नहीं बढ़ा सकता, आउटपुट शक्ति नहीं बढ़ा सकता है, Transformer शक्ति को परिवर्तित नहीं कर सकता है, आउटपुट शक्ति को नहीं बढ़ा सकता। नेक्स्ट, Transformer में प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच इंसुलेशन प्रतिरोध होता है। Transformer में प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच इंसुलेशन रेजिस्टेंस कितना होता है? तो इंसुलेशन रेजिस्टेंस होता है आपका अनंत, ठीक है, अनंत। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्माता आमतौर पर करंट रेटिंग स्पेसिफाई करते हैं। करंट मतलब क्या आपको वहां पर फिलअप करना है यहाँ पर कि निर्माता आमतौर पर करंट रेटिंग स्पेसिफाई करते हैं किसके लिए? केवल सेकेंडरी वाइंडिंग में, केवल प्राइमरी वाइंडिंग में, टैप चेंजर में, Transformer कोर में, ये वो भी दोनों में। तो यहाँ पर क्या होता है आपका कि निर्माता आमतौर पर जो मैन्युफैक्चरिंग है वो केवल सेकेंडरी वाइंडिंग में स्पेसिफाई करते हैं, ठीक है। तो इसके यहाँ पर क्या फिलअप करना, ओनली वन सेकेंडरी वाइंडिंग, द्वितीयक वाइंडिंग में। नेक्स्ट, एक Transformer की द्वितीय कुंडली पर, एक Transformer की द्वितीय कुंडली पर तार के घुमावों की संख्या में वृद्धि होगी। तार की संख्या वृद्धि होगी तो क्या होगा? देखिए, अगर आप यहाँ पर प्राइमरी वाइंडिंग है और ये आपका सेकेंडरी वाइंडिंग, यहाँ पर अगर द्वितीय कुंडली में तार के घुमाव की संख्या क्या करना है, बढ़ाना है, यानी आपका N1 हो गया, ये N2 हो गया, तो N1 से N2 ज़्यादा करेंगे तो इस स्थिति में आपका E2 भी ज़्यादा होगा, V2 भी ज़्यादा होगा, लाइक एज ए आपका ये स्टेप अप Transformer की तरह व्यवहार करेगा। क्या करेगा?
स्टेप अप ट्रांसफार्मर की तरह व्यवहार करेगा। और जब वोल्टेज बढ़ेगा, स्टेप अप यानी वोल्टेज इनपुट वोल्टेज को बढ़ाता है, उस स्थिति में करंट का मान क्या होगा, सेकेंडरी में कम होगा। ठीक है, सेकेंडरी में करंट का मान क्या होगा, कम होगा। तो मतलब द्वितीयक में धारा की क्या होगी, कमी होगी। द्वितीयक में वोल्टेज बढ़ेगा तो धारा की कमी होगी, इधर धारा का मान क्या होगा, बढ़ेगा, वोल्टेज कम होगा। तो यहाँ पर बी आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रांसफार्मर में, एक ट्रांसफार्मर में जिस वक्र को विद्युत ऊर्जा प्रदान की जाती है उसे कहा जाता है। एक ट्रांसफार्मर में, एक ट्रांसफार्मर में जिस वक्र को विद्युत ऊर्जा प्रदान की जाती है उसे कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है प्राथमिक वक्र या प्राइमरी साइड। और जिस साइड आप लोड जोड़ते हैं उसे क्या कहा जाता है, द्वितीयक वक्र या द्वितीयक साइड। ठीक है, नेक्स्ट, एक ट्रांसफार्मर में चुंबकीय प्रवाह का मार्ग होना चाहिए। एक ट्रांसफार्मर में चुंबकीय प्रवाह का मार्ग होना चाहिए। एक ट्रांसफार्मर में चुंबकीय प्रवाह का मार्ग होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, चुंबकीय प्रवाह का मार्ग जो है वो आपका एक ट्रांसफार्मर में चुंबकीय प्रवाह का मार्ग होना चाहिए। ये क्वेश्चन आपके लिए है और आप कमेंट करके बताइए कि इसका कौन सा आपका आंसर करेक्ट होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके लिए। अनिच्छा का मतलब होता है रिलक्टेंस। ठीक है, अनिच्छा का मतलब होता है रिलक्टेंस। आप कमेंट करके बताइए कि इसका क्या होगा। नेक्स्ट, रीवाइंडिंग के बाद एक ट्रांसफार्मर वाइंडिंग ठीक दिखती है। रीवाइंडिंग के बाद एक ट्रांसफार्मर वाइंडिंग ठीक दिखती है, लेकिन इंसुलेशन प्रतिरोध अपेक्षित मान से कम होता है। इंसुलेशन प्रतिरोध अपेक्षित मान से क्या होता है, कम होता है। ऐसा निम्न में से किसके कारण होता है? ऐसा निम्न में से किसके कारण होता है? तो जब ट्रांसफार्मर की रीवाइंडिंग होती है तो उस वाइंडिंग में कुछ नमी आ जाती है। ठीक है, क्या होता है, नमी आ जाती है, जिसके कारण जो प्रतिरोध होगा उसका मान कम होता है, अपेक्षित इंसुलेशन प्रतिरोध का मान। इसलिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर कौन सा होगा, आपका बी। ठीक है, वाइंडिंग में नमी है, वाइंडिंग में क्या है, नमी है।
नेक्स्ट, प्रेरक नियामक किसका एक विशेष प्रकार है? प्रेरक नियामक इसका, नियामक किसका एक विशेष प्रकार है? तो ट्रांसफार्मर का। किसका प्रकार है? ट्रांसफार्मर का, क्योंकि ट्रांसफार्मर में जो स्पाइरल या आप हेलिकल या टर्नों के रूप में जो वाइंडिंग की जाती है उसके आधार पर इसको प्रेरक नियामक के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्रेरक नियामक एक ट्रांसफार्मर होता है, ठीक है। और यहाँ पर जनरेटर, अभी जस्ट मैंने बताया संशोधक, डायोड टू टर्मिनल वाली ऐसी युक्ति जिसमें धारा का प्रवाह पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ सदैव होता है, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ नहीं होता है। और डायोड आपके कई प्रकार के होते हैं, tunnel diode, zener diode, varactor diode, photo diode, LED diode, ठीक है। और आपका ये पीएन जंक्शन डायोड है। और ट्रांजिस्टर आपका दो टाइप का होता है, पीएनपी और एनपीएन, ये दोनों आपके इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लघु ट्रांसफार्मरों में अंतरपरत इंसुलेशन क्या होता है? लघु ट्रांसफार्मरों में अंतरपरत इंसुलेशन क्या होता है? जो कोरों के, देखिए लघु परत में कोरों के परतों के मध्य जो इंसुलेशन उपयोग किया जाता है वो आपका क्या होता है? बटर पेपर, ठीक है। कौन सा पेपर होता है? Butter paper. Next, Transformer के प्राथमिक व द्वितीयक सर्किटों के बीच चुंबकीय कपलिंग को किससे बढ़ाया जा सकता है? चुंबकीय कपलिंग को किससे बढ़ाया जा सकता है? ट्रांसफार्मर के प्राइमरी और सेकेंडरी सर्किटों के बीच चुंबकीय कपलिंग मतलब जोड़े को आ, किससे क्या करके बढ़ाया जा सकता है? तो यहाँ पर लो रिलक्टेंस मटेरियल का कोर उपयोग करने पर, ठीक है, लो रिलक्टेंस निम्न रिलक्टेंस सामग्री का कोर उपयोग करने पर। और आपको कमेंट करके बताना है कि ट्रांसफार्मर की कोर किसकी बनी होती है, मेड कौन सा मटेरियल होता है, किसका बना होता है, ठीक है। नेक्स्ट, एक परिणामित्र के एक परिणामित्र के प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग में हमेशा, एक परिणामित्र के प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग में हमेशा क्या होता है? घुमाव की संख्या अलग अलग होती है, ताम्र का तार समान आकार का होता है, पृथक चुंबकीय परिपथ होता है, एक उभयनिष्ठ चुंबकीय परिपथ होता है। दोनों के लिए क्या होता है? एक कॉमन मैग्नेटिक सर्किट होता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन से परिणामित्र का आकार अधिकतम होता है? निम्न में से कौन से परिणामित ट्रांसफार्मर का आकार अधिक होता है? तो ट्रांसफार्मर का जो साइज होगा वो आपका फ्रीक्वेंसी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी जिसका आवृत्ति कम होगा, जिसका आवृत्ति कम होगा उसकी आ, साइज क्या होगी, बड़ी होगी, उसकी साइज क्या होगी, बड़ी होगी। तो यहाँ पर आ, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, किसकी आवृत्ति कम है यहाँ पर, 25 हर्ट्ज, ठीक है, सबसे कम आवृत्ति आपकी किसकी है, 25 हर्ट्ज की। नेक्स्ट, यदि एक 800 केवीए 400 हर्ट्ज ट्रांसफार्मर 50 हर्ट्ज पर संचालित होता है तो इसकी केवीए रेटिंग क्या होगी, इसकी केवीए रेटिंग क्या होगी? तो यहाँ पर दिया है आपका K V one, K V A rating one मान लेते हैं, ये दिया है आपका 800 और यहाँ पर फ्रिक्वेंसी भी दिया है कितना, 400। एफ टू का मान कितना दिया है, 50 हर्ट्ज पे पूछा जा रहा है, तो इसकी केवीए रेटिंग क्या होगी, केवीए टू का मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर केवीए रेटिंग जो होता है, केवीए रेटिंग आपका समानुपाती होता है किसके, फ्रिक्वेंसी के। तो हम लोग मान लेते हैं कि यदि के वन के टू कर देते हैं, बार बार आपको लिखना पड़ेगा, के वन अपान में के टू करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ वन अपान में एफ टू, ठीक है। इसको मान लेते हैं हम K one K two, K one K two हमको क्या बताना है सेकेंडरी के लिए। तो यहाँ से अगर मान तिर्यक गुणा करेंगे, तिर्यक गुणा करते हैं तो यहाँ से के टू का मान आपका निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तिर्यक गुणा करेंगे तो ये, या इसका हम व्युत्क्रम भी कर सकते हैं। तो आप के टू अपान में के वन कर दीजिए और एफ टू अपान में क्या हो जाएगा, एफ वन। तो के टू is equal to यहाँ पर एफ टू अपान में एफ वन गुणे क्या हो जाएगा, के वन मान रखेंगे। एफ टू का मान कितना है आपका, 50 हर्ट्ज, ठीक है। और यहाँ पर एफ वन कितना है, 400 गुणे 800, तो यहाँ से ये कट जाएगा 2, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार दूना के आठ, तो कितना हो जाएगा, 100 के वी ए, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा आपका 100 के वी ए, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, ट्रांसफार्मर की रेटिंग की क्या इकाई होती है? ये तो मैंने बहुत सारे शॉर्ट वीडियो भी बनाए इस पे। ट्रांसफार्मर में सभी लोगों को पता होगा, जनरली जो आप रेगुलर क्लास ले रहे हैं या पढ़े हैं तो इसमें क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ट्रांसफार्मर की रेटिंग किसमें होती है, तो ट्रांसफार्मर की रेटिंग होती है आपकी केवीए में। ट्रांसफार्मर की रेटिंग किसमें होगी, केवीए में। किलोवाट किसका मात्रक होता है? तो पावर का। किलोवाट किसका मात्रक होता है? पावर का। वाट और किलोवाट पावर के मात्रक होते हैं, वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस वोल्टेज का मात्रक होगा। और केवीएआर जो है आपका ये होता है रिएक्टिव पावर का, ठीक है, रिएक्टिव पावर का यूनिट होता है केवीएआर। और केवीएआर जनरेट होता है आपका रिएक्टिव पावर कैपेसिटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? ट्रांसफार्मर की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? तो ट्रांसफार्मर के क्रिया के लिए, वर्क के लिए आपका चुंबकीय परि, प्रत्यावर्ती चुंबकीय फ्लक्स की आवश्यकता होती है, क्योंकि जब ट्रांसफार्मर में आप साइनोसॉइडल मतलब जा तरंग सप्लाई दी जाती है, ऐसी दी जाती है, तो उसमें जो आपका फ्लक्स बनता है, ठीक है, वोल्टेज देंगे, ये V M sine omega T होगा, तो करंट भी आपका I am sine omega T होगा, बट ये आपका इंडक्टिव की तरह होगा, तो ये क्या होता है, लैग होता है, लेकिन यहाँ पर फ्लक्स का जो होगा तो फाई एम साइन ये भी आपका क्या आएगा, ओमेगा टी माइनस जो भी होगा वो लैग ही करेगा, और आपका जो फ्लक्स होता है वो भी साइनोसॉइडल यानी जातरंग के रूप में होता है। तो यहाँ पर आपका बी सॉरी ए आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट, और डायरेक्ट आप वहां से पहचान भी सकते हैं कि जिसमें इक्वेशन में जिसमें प्लस होगा वो लीड होगा, जिसमें माइनस होगा वो लैग होगा। ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर काम करता है? ट्रांसफार्मर किसके सिद्धांत पर काम करता है? ये क्वेश्चन आपके लिए है, कमेंट करके बताइए। ये क्वेश्चन आपके लिए कि ट्रांसफार्मर का सिद्धांत क्या होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का कार्य सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? ट्रांसफार्मर का कार्य निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? फैराडे के नियम, ओम का नियम, किरचॉफ का नियम, फ्लेमिंग के नियम। तो ट्रांसफार्मर का जो कार्य है वो आपके किस नियम पर आधारित है? बाकी तो इसमें तीन नियम जो है वो इजी है, सब लोग जानते हैं। तो ट्रांसफार्मर का जो नियम है वो फैराडे लॉ पर, फैराडे लॉ के सिद्धांत पे काम करता है। ओम का नियम we proportional I होता है। फ्लेमिंग के दो नियम होते हैं, एक होते हैं लेफ्ट हैंड रूल और एक होता है right hand rule. Left hand लगता है मोटर के लिए और राइट हैंड रूल लगता है जनरेटर के लिए। लेफ्ट हैंड रूल से चालक पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात की जाती है और राइट हैंड रूल से प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात की जाती है। और किरचॉफ के दो नियम होते हैं, पहला नियम केसीएल और दूसरा होता है केवीएल। केसीएल आपका करंट के लिए लगता है सिग्मा आई बराबर जीरो और केवीएल आपका विभवांतरों के योग के लिए लगता है, तो सिग्मा I R बराबर जीरो होता है। और यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक share करना न भूलें।
ठीक है, जो भी डाउट हो आप कमेंट करें और आप हमारे Telegram channel से जुड़ सकते हैं, Pm tech science, Pm tech science Telegram channel से आप जुड़ सकते हैं। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद, टेक केयर, बाय।